शिमला का गेटी थेटर हमेशा ही विभिन कारिक्रमों से गुलजार रहता है गेटी थेटर की लोग प्रियाता दिन प्रत दिन बढ़ती जा रही है जिसको देखते हुए यहां पर बाहरी राजों से भी कलाकार अपनी कला का प्रदर्शन करने आते हैं इसी के तहत इन दिन गेटी थेटर में बंगाल आर्ट फाउंडेशन द्वारा कोलकता आर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है यह फेस्टिवल 28 अप्रेल से एक मई तक चलेगा शिमला की केटी थेटर में बंगाल आर्ट फाउंडेशन द्वारा फिफ्ट कोलकता आर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है जिसमें देश भर से उनने सनामी कलाकारों की पेंटिंग्स को प्रदर्शनी के लिए रखा गया है आर्ट फेस्टिवल में रखी गई पेंटिंग्स लोगों को काफी पसंद आ रही है यह पेंटिंग्स विविभेन शेली और विशों पर अधारित है वहीं समसमायक विशों पर भी पेंटिंग्स बनाई गई हैं हिमाजर प्रदेश विश्व विद्याले के डिपार्टमेंट ओफ विज्वल आर्ट्स के प्रोफेसर हिम चेटरजी ने कहा कि शिमला के गेटी थेटर में अब कई तरह की संस्थाइं पेंटिंग एक्जिविशन आयोजित कर रही है उन्हें कहा कि ये खुशी की बात है पहले तो मैं अभारी हूँ बेंगॉलाग फामडेशन का जो की कलकता से ना केवल कलकता के एक अलाकार बल्कि भारतवर्श के अलग-अलग प्रांगतों से 19 कलाकारों को गेटी में सब को आमन्तित करके उनके चित्रों का एक बहुत सुन्दर प्रदेशनी लगाई है इस प्र जहां कि आप देख सकते हैं कुछ वाटर कलर्स हैं, कुछ आइल पेंटिंग्स हैं, कुछ एक्रेलिक पेंटिंग्स हैं और समसमाईक विशों को लेके भी चित्रंग हुआ है मुझे इस बात के खुशी है कि कलकता या देल भर के कलाका शिमला के इस गेटी थियर्टर जो की कितना पुराना और एक इतहासिक धरोहर है भारत का, इसके बारे में जान रहे हैं और यहां आके अपनी प्रदेशनी लगाने का इच्छा जाहिर कर रहे हैं यह एक्जिबिशन जो लगी है मुझे लगता है इसकी एक परचार और परसार जो हमारे शिमला के इस गैलरी का हुआ है वो इसी का नतीज़ा है मैं पार्टिस्पेर्ट कला का जो दूर दूर से यहां हैं उनको शुब कामना है देता हूँ और मुझे आशा करता हूँ कि उनको शायद पहली बार ये एसास होगा कि उनके चित्रों को देखने के लिए इतने लोग आते हैं क्योंकि मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि पूरे भारत वर्ष में इस कला दिरकाह में जितने लोग परदर्शनी देखने आते हैं शायद भारत में किसी बी कोने में इतने लोग किसी भी ग्यार्णी में नहीं जाते हैं ये मैं कास्वासन देता हूँ और इंकी सफरता की कामना करता हूँ